नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश कुमार स्वागत करता हूं आपका हमारे daily Chhattisgarh current affair series में। आज हम 28 मार्च के करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे। इस वीडियो की PDF आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को। चलिए पिछली वीडियो में हमने जो भी पढ़ा था उसका एक हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं। बेरोजगारी भत्ता योजना के वेब पोर्टल का लोकार्पण निम्नलिखित में से किसने किया है? इसका सही उत्तर है श्री भूपेश बघेल ने किया है। छत्तीसगढ़ के किस कॉलेज को छत्तीसगढ़ इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के रूप में विकसित किया जाएगा? इसका सही उत्तर है नागार्जुन स्नातकोत्तर विज्ञान महाविद्यालय Raipur को। छत्तीसगढ़ के किस योजना के अंतर्गत राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व के स्थानों में छत्तीसगढ़ संस्कृति केंद्र खोले जाएंगे? इसका सही उत्तर है छत्तीसगढ़ कल्चरल कनेक्ट योजना। टीबी उन्मूलन में उत्कृष्ट कार्यों के लिए छत्तीसगढ़ से कितने जिलों को सम्मानित किया गया है? इसका सही उत्तर है चार जिलों को। छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही उत्तर है रमेश कुमार सिन्हा को। छत्तीसगढ़ में वर्ष 2022 के लिए उत्कृष्ट विधायक के पुरस्कार से किसे नवाजा गया है? इसका सही उत्तर है संगीता सिन्हा और रंजरा दीपेंद्र साहू को। छत्तीसगढ़ में वर्ष 2022 के लिए जागरूक विधायक के तौर पर किसे चुने गए हैं? इसका सही उत्तर है धर्मजीत सिंह ठाकुर। उत्कृष्ट स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए किस जिले के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र नारी को केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय गुणवत्ता आश्वासन मानक प्रमाण पत्र प्रदान किया गया है? इसका सही उत्तर है धमतरी। रेलवे प्रशासन ने किस राज्य को शून्य कार्बन उत्सर्जक केंद्र बनाने का लक्ष्य पूरा कर लिया है? इसका सही उत्तर है छत्तीसगढ़। महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में नीतू घंघास ने कौन सा पदक जीता है? इसका सही उत्तर है स्वर्ण पदक। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 के अनुसार भारत का रैंक कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है 126वां, पहले रैंक पर है फिनलैंड। पिछले वीडियो के क्विज क्वेश्चन का प्रश्न है, नीति आयोग द्वारा जारी आकांक्षी जिलों के डेल्टा रैंकिंग में बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर में छत्तीसगढ़ किस जिले में प्रथम स्थान प्राप्त किया? इसका सही उत्तर है कांकेर। चलिए आज के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। छत्तीसगढ़ में पंचायत कैफे का शुभारंभ निम्नलिखित में से किसने किया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी श्री भूपेश बघेल जी ने किया है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने ना 26 मार्च को राजनांदगांव जिले के विकासखंड छुरिया में पंचायत कैफे का शुभारंभ किया है। जिला प्रशासन की पहल पर बिहान स्व सहायता समूह की महिलाओं को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए और परंपरागत छत्तीसगढ़ी एवं मिलेट्स व्यंजनों को बढ़ावा देने के जो उद्देश्य से छुरिया के परिसर में पंचायत कैफे की शुरुआत की गई है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में मनरेगा मजदूरी दर को बढ़ाकर कितने रुपए किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 221 रुपए। छत्तीसगढ़ में मनरेगा मजदूरी दर को बढ़ाकर 221 रुपए किया गया है। वित्तीय वर्ष 2022-23 में छत्तीसगढ़ में मजदूरों का दैनिक वेतन 204 रुपए था, जिसे वित्तीय वर्ष 2023-24 में छत्तीसगढ़ में मनरेगा मजदूरी दर में 17 रुपए की वृद्धि कर 221 रुपए किया गया है।
ध्यान रखिएगा दोस्तों, आपको प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि छत्तीसगढ़ में मनरेगा मजदूरी दर में कितने रुपए की वृद्धि की गई है, तब आपको यहाँ पे सत्रह रुपए की वृद्धि दर लेनी है। और अभी वर्तमान में दो सौ चार रुपए से बढ़ाकर दो सौ इक्कीस रुपए किया गया है। केंद्र सरकार ने जो है ना 24 मार्च को वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस-चौबीस के लिए मनरेगा के तहत मजदूरों के वेतन में बढ़ोतरी का नोटिफिकेशन जारी किया है। इसके तहत मजदूरों के वेतन में सात रुपए से लेकर छब्बीस रुपए तक की बढ़ोतरी की गई है और जो नई दरें हैं ना वो एक अप्रैल से जो है लागू होंगी। इसके तहत जो है ना हरियाणा में दैनिक मजदूरी तीन सौ सत्तावन रुपए प्रतिदिन और मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में सबसे कम दो सौ इक्कीस रुपए तय की गई है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में ई गवर्नेंस को बढ़ावा देने के लिए किस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाएगा? इसका सही उत्तर है option B open forge software का। राजधानी Raipur में चिप्स द्वारा जो है ना विभिन्न विभागों के अधिकारियों को ओपन फोर्ज के उपयोग के लिए दो दिवसीय राज्य स्तरीय प्रशिक्षण सह कार्यशाला का आयोजन किया जा रहा है। इस कार्यशाला का जो मुख्य उद्देश्य है ना वो राज्य के नागरिकों तक सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र के आधुनिकतम तकनीकों के लाभ को पहुंचाना है। छत्तीसगढ़ में ना ई गवर्नेंस को बढ़ावा देने के लिए ओपन फोर्ज सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाएगा। ओपन फोर्ज से ई गवर्नेंस को बढ़ावा मिलेगा। ओपन फोर्ज प्लेटफॉर्म के जरिए विभागों को उनकी योजनाओं और कार्यक्रमों की मॉनिटरिंग और योजनाओं की पहुंच लोगों तक बढ़ाने के लिए आसानी से सॉफ्टवेयर मिल सकेगा। दोस्तों, प्रदेश स्तरीय भरोसे का सम्मेलन कार्यक्रम जो है हाल ही में छत्तीसगढ़ में हुआ है, उसके बारे में जो डिटेल है उसको हम पढ़ेंगे, उसके बाद इससे रिलेटेड हम प्रश्न पढ़ेंगे। ये डिटेल्स आपको बताने का उद्देश्य ये है कि सारी डिटेल्स एक जगह रहेंगी ना तो आपको इसको पढ़ने में आसानी होगी, जिससे अगर इसमें कूट से संबंधित प्रश्न पूछते हैं ना तब भी आपको सारे डिटेल्स जो है एक जगह आपको मिल जाएंगे, तो इससे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। प्रदेश स्तरीय भरोसे का सम्मेलन कार्यक्रम जो है ना छत्तीसगढ़ में जो है 25 मार्च 2023 को हुआ है। ध्यान रखिएगा, ये डेट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आयोजन स्थल जो था ना वो मुंगेली जिला के सरगांव में था। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल द्वारा जो घोषणाएं की गई हैं वो है कि मुंगेली जिला के सरगांव से छत्तीसगढ़ के दो सौ अठहत्तर multi activity rural industrial park का लोकार्पण किया गया है। Mahatma Gandhi rural industrial park RIPA योजना के वेब पोर्टल का भी शुभारंभ हुआ है। मुख्यमंत्री ने राजीव गांधी नगरीय भूमिहीन मजदूर न्याय योजना का शुभारंभ किया है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पे नगरीय भूमिहीन मजदूर न्याय योजना का शुभारंभ किया है, ये जो कि एक नई योजना है। एक अप्रैल 2023 से सामाजिक आर्थिक सर्वे प्रारंभ किया जाएगा, जिसके लिए एक ऐप का लॉन्च किया गया है। एक अप्रैल 2023 से बेरोजगारी भत्ता योजना प्रारंभ किया जाएगा, जिसके लिए एक वेब पोर्टल का भी लॉन्च मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने किया है। और इस योजना के तहत जो है ना बेरोजगार युवकों को पच्चीस सौ प्रति माह भत्ता दिया जाएगा।
तीन न्याय योजनाओं के हितग्राहियों को एक हजार नौ सौ उनचास करोड़ छब्बीस लाख रुपए की राशि का अंतरण किया गया है। और ये तीन न्याय योजनाएं कौन-कौन से हैं? इसमें है राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना, गोधन न्याय योजना और राजीव गांधी किसान न्याय योजना। ध्यान रखिएगा दोस्तों, राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना ऑलरेडी संचालित है छत्तीसगढ में, और अभी जो सम्मेलन हुआ है उसमें राजीव गांधी शहरी भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना का जो है शुभारंभ किया गया है। राजीव गांधी किसान न्याय योजना के तहत जो है चौथी किस्त का भुगतान किया गया है। और मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने कार्यक्रम में जो है ना सात सौ इकतीस करोड़ चौवन लाख रुपए की लागत से तिहत्तर कार्यों का लोकार्पण एवं भूमि पूजन किया है। तो चलिए अब डिटेल से रिलेटेड हम कुछ प्रश्न पढ़ लेते हैं। प्रदेश स्तरीय भरोसे का सम्मेलन 2023 के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? चार ऑप्शन है, इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी। दोस्तों जो प्रदेश स्तरीय भरोसे का सम्मेलन हुआ था उसमें रीपा योजना के वेब पोर्टल का शुभारंभ किया गया था, राजीव गांधी शहरी भूमिहीन मजदूर न्याय योजना का शुरुआत किया गया था और आर्थिक सर्वेक्षण 2023 के लिए ऐप भी लॉन्च किया गया था। राजीव गांधी नगरी भूमिहीन न्याय योजना का शुभारंभ निम्नलिखित में से कहां किया गया? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, सरगांव में। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने मुंगेली जिला के सरगांव में राजीव गांधी नगरी भूमिहीन मजदूर न्याय योजना का जो शुभारंभ किया है। राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना के अंतर्गत नगरीय निकाय के जो भूमिहीन मजदूर है वो कवर नहीं हो पाते थे, इसलिए नई योजना राजीव गांधी नगरी भूमिहीन मजदूर न्याय योजना लॉन्च की गई है। और जो है ना पुरानी योजना जो है राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर योजना के तहत ग्रामीण मजदूर किसानों को जो है ना सालाना सात हजार रुपए की सहायता राशि दी जा रही है। किसान न्याय योजना की चौथी किस्त के रूप में तेईस दशमलव तेईस लाख किसानों के खाते में एक हजार सात सौ तिरानवे करोड़ रुपए का अंतरण भी मुख्यमंत्री ने किया है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ में Mahatma Gandhi rural industrial park RIPA का शुभारंभ किसने किया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, श्री भूपेश बघेल जी ने किया है। छत्तीसगढ में Mahatma Gandhi rural industrial park RIPA का शुभारंभ किस जिले में किया गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, मुंगेली में किया गया है। छत्तीसगढ में Mahatma Gandhi rural industrial park RIPA का शुभारंभ 25 मार्च को श्री भूपेश बघेल ने मुंगेली जिला के सरगांव में किया है। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ का पहला ग्रामीण औद्योगिक पार्क का लोकार्पण कहाँ किया गया था? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, कांकेर। छत्तीसगढ के पहला रूरल इंडस्ट्रियल पार्क का शुभारंभ कांकेर जिले के कुलगांव में किया गया था, जो अभी आकार ले लिया है। मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल ने 25 मार्च 2023 को मुंगेली जिले के सरगांव में आयोजित भरोसे के सम्मेलन कार्यक्रम में वर्चुअल माध्यम से छत्तीसगढ में Mahatma Gandhi rural industrial park का लोकार्पण किया है, जिसमें बालोद जिले के 10 ग्रामीण औद्योगिक पार्क भी शामिल हैं। अगला प्रश्न है, छत्तीसगढ के प्रत्येक विकास खंड में कितने रूरल इंडस्ट्रियल पार्क का निर्माण किया जा रहा है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, 2।
छत्तीसगढ में प्रथम चरण में 300 रूरल इंडस्ट्रियल पार्क विकसित किए जा रहे हैं। शासन की तरफ से प्रथम चरण में प्रत्येक विकासखंड में दो गौठानों को रूरल इंडस्ट्रियल पार्क के रूप में विकसित किया जा रहा है। दोस्तों अब हम कुछ national international करेंट अफेयर्स पढ़ेंगे जो exam of point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। किस टीम ने महिला प्रीमियर लीग 2023 का टाइटल जीता है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, मुंबई इंडियंस ने जीता है। हरमनप्रीत कौर की अगुवाई में मुंबई इंडियंस ने पहली महिला प्रीमियर लीग 2023 का टाइटल जीत लिया है और इसका जो फाइनल मैच था ना वो ब्रेबोर्न स्टेडियम में खेला गया था जो कि मुंबई में है। इसके उपविजेता तो थे ना वो दिल्ली कैपिटल्स थे और इसका पहला सीजन जो आयोजित हुआ है वर्ष 2023 में हुआ है और इसमें कुल टीमों की जो संख्या है ना वो पांच है। महिला प्रीमियर लीग 2023 के जो अन्य अवार्ड्स हैं वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो चलिए उसको भी हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। तो most valuable player of the season का जो अवार्ड है वो हेली मैथ्यूज को दिया गया है। ऑरेंज कैप का जो अवार्ड है ना वो मेग लैनिंग को दिया गया है। पर्पल कैप जो है हेली मैथ्यूज को प्राप्त हुई है। Catch of the season award जो है हरमनप्रीत कौर ने बाजी मारी है। फेयर प्ले अवार्ड जो है मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स को दिया गया है। Emerging player of the season का जो अवार्ड है ना वो यास्तिका भाटिया को दिया गया है। और powerful striker of the season का जो अवार्ड है वो सोफी डिवाइन को दिया गया है। अगला प्रश्न है, महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में एक से अधिक स्वर्ण पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय कौन बनी है? इसका सही उत्तर है option A Nikhat Zareen. IBA महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 में शानदार प्रदर्शन करते हुए ना भारत की महिलाओं ने चार गोल्ड जीते हैं। देश की शीर्ष मुक्केबाज निखत जरीन ने शानदार प्रदर्शन करते हुए अप-, अपने वर्ग में गोल्ड पदक जीता है। नीतू घनघास ने 45 से 48 किलोग्राम वर्ग में फाइनल में मंगोलिया की लुत्से खान को हराकर भारत को पहला स्वर्ण पदक दिलाया। इसके अलावा जो भारत की स्वीटी बूरा और लवलीना ने भी भारत को स्वर्ण पदक दिलाया है। निखत जरीन जो है ना विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में एक से अधिक स्वर्ण पदक जीतने वाली दूसरी भारतीय बन गई है। इससे पहले दो स्वर्ण पदक जीतने के कारनामा जो है ना भारत की मैरी कॉम ने करके दिखाया था। दोस्तों इसमें कुछ पॉइंट्स है जो मैंने ऐड नहीं किए हैं, तो मैं वो आपको बता देता हूं कि आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का जो आयोजन है ना वो नई दिल्ली में 15 मार्च से 26 मार्च 2023 तक किया गया है। अगला प्रश्न है, न्यू डेवलपमेंट बैंक के प्रमुख के रूप में किसे चुना गया है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी डिल्मा रूसेफ को चुना गया है।
ब्राजील की पूर्व राष्ट्रपति डिल्मा रूसेफ को जो है ना निर्विरोध न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। डिल्मा रूसेफ जो है ना वो मार्कोस त्रुहियो की जगह लेंगी। एनडीबी जो है ना एक बहुपक्षीय वित्तीय संस्थान है जिसकी स्थापना ब्रिक्स समूह में शामिल देशों ने की थी। इससे पहले इस बैंक को जो है ना ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जाना जाता था और इस बैंक की जो स्थापना है वर्ष 2015 में की गई है और इसका जो मुख्यालय है ना वो शंघाई चीन में है। मिस्र जो है ना ब्रिक्स समर्थित न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया सदस्य बना है। दोस्तों आज के लिए आपका प्रश्न है, छत्तीसगढ़ विधानसभा में वर्ष 2023-24 का बजट किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका सही आंसर आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, आशा करता हूं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you very much.